हिमाचल प्रदेश सरकार के द्वारा कर्मचारी चयन आयोग को भंग कर दिया गया है। सुक्खू सरकार से पहले वीरभद्र सरकार के समय में भी ऐसा हुआ, जहां पर कर्मचारी चयन आयोग को भंग कर दिया गया और भर्तियां लोक सेवा आयोग शिमला के माध्यम से करवाई गईं। 18 पोस्ट कोड के पेपर हुए लीक, विजिलेंस की रिपोर्ट में खुलासा। ऐसे में कर्मचारी चयन आयोग के भवन को सील कर दिया गया है और यहां पर पुलिस तैनात कर दी गई है। हिमाचल प्रदेश में वीआईपी नंबर के लिए सबसे अधिक बोली लगाने वाले देशराज अब इस बोली से पीछे हट गए हैं और अब दूसरे नंबर पर बोली लगाने वाले संजय कुमार को ये वीआईपी नंबर लेने का मौका मिलेगा। तीन दिन में अगर संजय कुमार ने भी बोली की धनराशि जमा नहीं करवाई तो तीसरे स्थान पर सबसे अधिक बोली लगाने वाले को ये स्कूटी नंबर लेने का मौका दिया जाएगा। जिला मंडी में शिवरात्रि की धूम। महाशिवरात्रि महोत्सव मंडी की तीसरी सांस्कृतिक संध्या में रियलिटी शो fame Abhijeet Srivastava ने बेहतरीन गानों से मंडी के लोगों का मनोरंजन किया। हिमाचल प्रदेश विधानसभा का बजट सत्र 14 मार्च से शुरू होगा और 6 अप्रैल को इसका समापन होगा। राज्यपाल शिव प्रताप शुक्ला ने 14 मार्च से विधानसभा का बजट सत्र बुलाने की अनुमति दे दी है। हिमाचल प्रदेश में भारी बर्फबारी, आधे घंटे में पूरे शिमला शहर में बिछ गई ओलों की सफेद चादर। मंगलवार को लाहौल के साथ पर्यटन नगरी मनाली की ऊंची चोटियों में बर्फबारी हुई, जिससे पूरी घाटी में तापमान गिर गया और ठंड बढ़ गई। रोहतांग टनल सहित इसके आसपास के स्थानों पर काफी बर्फबारी हुई। सिरमौर की पोंटा घाटी में टाइगर बाघ की मौजूदगी पुख्ता हो गई है। पहली बार यहां टाइगर की तस्वीर ट्रैप कैमरे में कैद हुई। Colonel Sherganj national park Simbalbara में टाइगर की मौजूदगी से वन्य प्राणी काफी उत्साहित हैं। मुकेश अग्निहोत्री बोले, पोंग डैम और बीबीएमबी से खींचकर ऊना लाएंगे पानी। ऊना जिले के पांच विधानसभा क्षेत्रों में पानी की समस्या को सदा के लिए निवारण किया जाएगा। इसके लिए पोंग डैम और भाखड़ा ब्यास प्रबंधन से पानी खींचकर ऊना लाया जाएगा। आरबीआई अब शिमला में ही करेगा बैंकों से जुड़े हुए लेन देन की शिकायतों का निपटारा। आरबीआई के क्षेत्रीय निदेशक ने राज्यपाल से शिमला में मुलाकात की और भारतीय रिजर्व बैंक और इसके विभिन्न कार्यों के संबंध में भी जानकारी दी। सरकार पर भड़का संयुक्त किसान मंच, 28 फरवरी को शिमला में बुलाया घटक संगठनों का सम्मेलन। किसानों का कहना है कि सरकार जो भी बैठकें किसानों के साथ कर रही है, ये मात्र औपचारिकताएं ही हैं। ऐसे में सरकार किसानों की मांगों की ओर ध्यान नहीं दे रही है। किसान मंच ने सरकार को चेताया है कि भाजपा सरकार ने किसानों की अनदेखी की, ऐसे में भाजपा को सत्ता गंवानी पड़ी। उन्होंने कहा, कांग्रेस बागवानों को हल्के में ना ले। किसानों ने सेब उत्पादक क्षेत्रों की सतारह में से चौदह सीटें कांग्रेस की झोली में डाली हैं।